ऐसा क्यों है कि आप जंगल में हमेशा शुत्रमुर्ग और जेबरा को एक साथ खड़े देखते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि जेबरा की सुनने की समता एकदम स्पस्ट होती है और उनकी सुनने की समता बहुत अच्छी होती है शुत्रमुक की सुनने की समता बहुत कम होती है लेकिन दृष्टी बहुत तेज होती है साथ विलर काम करने से वे दोनों अन्य हिंसक जानुरों से अपनी रक्षा कर पाते हैं नमबर दो, हिपोपटाउमस पानी में तेहर नहीं सकते ऐसा रूसी फोटाग्राफर ने खिडिकियों से जाकते और ब्रामते पर खड़े बालू की तस्विर कीची है दृवे बालू बहुत चलाक शिकारी होते हैं कभी-कभी दिखावा करते हैं कि वे आपकी तरफ देख नहीं रहे हैं और वे काफी अराम कर रहे हैं लेकिल वे अचानक हमदा करने के लिए तयार होते हैं